Hello traders, welcome back to my channel EquityStar. Traders, सबसे पहले यहाँ पे मैं एक चीज़ें आप लोग को बताना चाहूँगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग अगर मेरे strategy वीडियो को देखा होगा, प्रीवियसली मैंने आप लोग को पोस्ट किया था, एक किया था मैंने 3 पीएम पे कैसे एंट्री लेना है उस पर बताया था, उस पर भी आज आप लोग जाके देखिए 50 पॉइंट और एटलीस्ट वहाँ पे डन किया हुआ है। साथ में मैंने आपको हाई लो आज ही मॉर्निंग में वो वीडियो को पोस्ट किया था। यहाँ से देखिए कितना सुंदर ये जो है ना आपको टॉप लेवल पे बॉटम लेवल पे सारी चीज़ें पिक हुआ है। और यहाँ पे शानदार टारगेट आज जो है ना दो बार अप साइड में यहाँ पे और एक बार डाउन साइड में, दोनों यहाँ पे डन हुआ है। इस चीज़ को पहले मैं यूट्यूब चैनल में, जैसे कि मेरा यूट्यूब चैनल में अगर जैसे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए आपको सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियरली आज मैंने हाई लो वाला यहाँ पे पोस्ट किया है, इस चीज़ को जाके देखिए। और 3 पीएम वाला मैंने कल पोस्ट किया था, देखिए इस पे भी लगभग 1 के यहाँ पे व्यू हो चुका है, जो काफ़ी पॉपुलर वीडियो है, काफ़ी पॉपुलर और इतना आसान वीडियो आज तक मैंने कोई बनाया ही नहीं है। तो एक बार ज़रूर देखिए और किसी न किसी को आप अच्छे तरीक़ा से देखिए, देख के उस पर एक्शन लीजिए और इस चीज़ को अपने डेली लाइफ में लाइए, जिससे कि आप एक प्रॉफिटेबल trader बन पाए। मैं आप ही लोग के लिए इतनी ज़्यादा मेहनत करता हूँ, इतनी सारे नए से नए यहाँ पे strategy लाने की कोशिश करता हूँ, जो आप लोग के लिए कोई ना कोई ऐसा क्लिक कर जाएगा और वो आप लोग के लिए लाइफ टाइम के लिए हो जाएगा। तो आप लोग पहले देखो और उस पर सोचो, परफॉर्म करो, एक्शन लो, फिर आपको उसके निगेटिविटी पॉजिटिविटी पता चलेगा और उसकी एक्यूरेसी पता चलेगा। तो इस तरीक़ा से हम लोग यहाँ पे आगे देखते हैं कि मार्केट में क्या कैसे सेंटीमेंट हुआ है और आज के अकॉर्डिंग मार्केट क्या परफॉर्म किया है, राइट। यहाँ पे कैसे हम लोग क्या मिस्टेक किए हैं। मुझे उम्मीद है कि अगर आप लोग ने आज मॉर्निंग वाला वीडियो देखा होगा तो आज आप लोग ने आप लोग आप लोग यहाँ पे सारे चीज़ें, सारे पॉइंट्स यहाँ पे कैप्चर हुआ होगा, बाय साइड में भी सेल साइड में भी। अदरवाइज मैं आप लोग को बताता हूँ, यहाँ पे देखिए सबसे पहले जो मार्केट ओपन हुआ है बहुत ही स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल यहाँ पे ओपन हुआ है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक डर था कि जो प्रीवियसली टू डेज से यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल आ रहा था 43,350, यहाँ पे ये देख रहे हैं मार्केट में यहाँ से रिजेक्शन का एक कहीं ना कहीं डर था, राइट। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, मार्केट फ्रेशली इस लेवल को ऊपर क्रॉस किया, लेकिन यहाँ पे एक रेंज रेसिस्टेंट था 450 और 350। यहाँ पे जब मार्केट गया ना तो यहाँ पे एक इवनिंग स्टार बनाया, देखिए कंटिन्यूअस यहाँ पे टू रेड कैंडल है, तो यहाँ पे एक इवनिंग स्टार बनाया। मार्केट क्या हुआ, ये जो सपोर्ट, ये जो आज के लिए फिर यहाँ पे सपोर्ट हो जाएगा क्योंकि मार्केट इसको एक बार ब्रेकआउट कर दिया। तो इस सपोर्ट पे मार्केट क्या हुआ, वन टाइम यहाँ पे आया, उसके बाद थोड़ा देर सस्टेन किया, फिर इसको ब्रेकआउट दिया। तो मैंने इस चीज़ को आपको पहले भी बता चुका हूँ CHART SETTING वाली वीडियो में भी, जब मार्केट ऊपर से नीचे क्रॉस करता है, ऊपर में ही यहाँ पे सस्टेन कर लेता है, तब हम यहाँ पे फिर फ्रेश एंट्री ले सकते हैं, ठीक है। तो वही हुआ है, देखिए जब फ्रेश यहाँ पे मार्केट सस्टेन करने के बाद एंट्री हुआ तो कोई भी कैंडल ग्रीन कैंडल यहाँ पे नहीं है, वन साइडेड मोमेंटम मार्केट यहाँ तक दिया है। तो इन चीजों को मुझे उम्मीद है कि आप लोग ने कर पाए होंगे।
साथ में मैंने भी अपने फ्री टेलीग्राम चैनल में यहाँ पर ही जब ब्रेकआउट हुआ था ऊपर से, तो मैंने फ्री प्रीमियम सपोर्ट में भी दिया था और फ्री टेलीग्राम में, में, में भी मैंने यहाँ पे पुट का कॉल अपडेट किया था, जो आप लोग को यहाँ से यहाँ तक one sided one way target दिया है। तो इन सारी चीज़ों को मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने पिक किया होगा। साथ में इन चीज़ों को अगर आपको live देखना है तो मेरे टेलीग्राम चैनल में जरूर जुड़िए, वहाँ पे मैं डेली बेसिस पे कॉल देता हूँ, अपना लेवल देता हूँ, व्यूज देता हूँ, विथ चार्ट स्क्रीनशॉट सारे मैं वहाँ पे पोस्ट करता हूँ, जो आप लोग के learning के लिए मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वहाँ पर आगे ज्वाइन कीजिए और मेरे साथ अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए लिंक से डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और मेरे साथ लाइफ टाइम के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट आप ऐड हो सकते हैं। और शेयर मार्केट से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होती है, चाहे वो trading से रिलेटेड हो या फिर वहाँ पे लेवल्स हो, व्यूज हो, सारी चीज़ें मैं आप लोग के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे पोस्ट करता हूँ। तो इनका बेनिफिट्स आप वहाँ पे ले सकते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं कि कल के अकॉर्डिंग मार्केट का सेंटीमेंट क्या है। अब देखिए मार्केट क्या किया है, ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो प्रीवियस टू डेज का जो यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल था, रेंज रेजिस्टेंस, तो कहीं ना कहीं मार्केट भी आज उसी रेंज रेजिस्टेंस से यहाँ पे आ चुका है। मैंने कल भी आप लोग को बताया था कि मार्केट देखिए इस टाइप से यहाँ पे आया है और ये डब्ल्यू पैटर्न बना के होल्ड किया हुआ था। डब्ल्यू पैटर्न आज जैसे यहाँ पे ओपन हुआ तो ये डब्ल्यू पैटर्न ही मार्केट एक तरीका तरीका से फॉर्म किया था। आज देखिए मार्केट क्या किया है, आज मार्केट यहाँ से आया है इस तरीका से, यहाँ से मोमेंटम किया है रिजेक्शन के बाद। इसको बोलते हैं वी शेप रिकवरी, ठीक है। वी शेप मतलब कि भी के टाइप का इस तरीका से बनेगा। ये भी strategy है, आपको पता नहीं होगा, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने अगर यूट्यूब पे देखे होंगे तो आपको एग्जैक्टली पता होगा, अगर नहीं पता है तो कमेंट में जरूर बताएं, मैं वी शेप रिकवरी strategy जो है ना मैं ला दूंगा और इसको कैसे ट्रेड करते हैं वो भी बता दूंगा। अदरवाइज दूसरे वे से देखें तो यहाँ पे आप लोग ने देखा होगा सपोर्ट लिया मार्केट, यहाँ पे एक हैमर बनाया और इस हैमर से market one sided one way देखने को मिला। सबसे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है ना अब कि मार्केट कल क्या करेगा। कल आपने देखा होगा कि यहाँ पे क्या किया है मार्केट टू डेज प्रीवियसली यहाँ पे स्टे किया है, इस लेवल को रिजेक्ट किया है, आज भी मार्केट यहीं पे स्टे किया है। अब यहाँ पे दो कंडीशन हो सकती है, मार्केट यहाँ पे एज ए नॉर्मली ओपन होगा, 350 को अगर नीचे क्रॉस करता है तो फिर ये नीचे का ही डायरेक्शन में मोमेंटम करेगा। फर्स्ट टारगेट ये रहेगा, सेकंड टारगेट ये, सारे टारगेट नीचे के ले सकते हैं, राइट। लेकिन ज़्यादा जो फोर्सफुली आप लोग को मोमेंटम मिलेगा वो मिलेगा 43,200, क्योंकि ये हमारा मेजर सपोर्ट है। जब मेजर सपोर्ट को ब्रेक डाउन करेगा ना तो यहाँ से सेलिंग प्रेशर काफी स्ट्रॉन्ग हो जाता है, तो मोमेंटम फास्ट मिलता है। लेकिन यहां से हम नहीं बोल सकते हैं कि मोमेंटम फास्ट मिलेगा, यहां पे आप क्वांटिटी भी कम ही ट्राई कीजिए सेल साइड में। लेकिन यहीं पे अगर 450 को ऊपर कोई ग्रीन कैंडल के साथ क्रॉस कर देता है और यहां पे मार्केट सस्टेन करता है तो श्योरली यहां पे हम फिर अपसाइड के लिए देखेंगे और यहां से हम लोग टारगेट जो है ना ऊपर के डायरेक्शन में 600 और 750 ये दोनों टारगेट ले सकते हैं। यहीं पे गाइज अगर मैं nifty की बात करूं तो देखिए nifty nifty क्या किया, यहाँ पे कोई ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन कुछ किया ही नहीं है। जो प्रीवियस टू डेज का रेंज आ रहा था ना उसी रेंज में देखिए आज भी मोमेंटम करके क्लोजिंग किया है। यहाँ भी एक रेंज रेजिस्टेंस है लेकिन मार्केट उस रेंज रेजिस्टेंस के नीचे ही यहाँ पे क्लोज किया है, ठीक है। तो 230 और 270 हो सकता है मार्केट कल यहीं पे ओपन हो और इसी रेंज में मोमेंटम करे, रेंज रेजिस्टेंस में, ठीक है।
अगर यहाँ पे मोमेंटम करता है 230 के नीचे आता है तो यहाँ पे हम लोग अगर सेल के लिए जाएँगे तो कुछ कम क्वांटिटी से यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। अदरवाइज मैं बोलूँगा कि अगर इसी रेंज में मोमेंटम मार्केट करने लगता है तो ये नो trading जोन है, यहाँ पे बेटर होगा कि आप अवॉइड कीजिए। trading कब करना है, जब ये हमारा इस लेवल को या तो 100 को नीचे क्लोजिंग कर दे रेड कैंडल के साथ और यहाँ से सेलिंग देखने को मिले तो हम लोग यहाँ से नीचे के डायरेक्शन में जो भी 18,000 इसके बाद जो भी टारगेट होगा ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे इस रेंज में मोमेंटम करेगा तो हम लोग trading अवॉइड करेंगे, क्योंकि इसमें वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होगा, मार्केट रेंज में रहेगा, प्रीमियम डीके होगा, अल्टीमेटली आपको नुकसान होगा, तो ऐसा नहीं करना है। और मार्केट अप साइड में अगर जाता है तो 270 का वेट करेंगे। अगर मार्केट यहाँ पर भी सस्टेन करता है इस तरीका से तो हम लोग जब तक ब्रेकआउट नहीं करेगा 270 को तब तक वेट ही करना है, only wait and watch. Otherwise आप लोग यहाँ पे ट्रैप हो जाएंगे और मार्केट फिर से आपको नुकसान दे देगा। तो हमको प्रॉपर ग्रीन कैंडल के साथ यहाँ पे ब्रेकआउट देखना होगा और मार्केट का सस्टेन देखना होगा कि मार्केट यहाँ पे सस्टेन करता है या नहीं करता है, राइट। इसके बाद ही हम लोग यहाँ से बाय के लिए जाएंगे। हमारा टारगेट 320 रहेगा, इसके बाद हमारा 400 रहेगा। ये दोनों टारगेट इनिशियली ले सकते हैं। इसके बाद अगर stock की बात करें तो देखिए अपोलो हॉस्पिटल को मैंने प्रीवियस डे आप लोग को बताया था, आज यहाँ पे सेलिंग लेवल इस लेवल पे एक्टिवेटेड हुआ, मार्केट यहाँ तक आया, ठीक है। कुछ यहाँ पे लगभग 20 टू 30 पॉइंट आप लोग को वन साइडेड दिया है। उसके बाद मार्केट क्या हुआ, ये बुलिश एंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न बनाया और यहाँ से कहीं ना कहीं मोमेंटम जो है ना बायर्स का बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था और यहाँ पे डिमांड जोन क्रिएट हुआ। देखिए मोमेंटम, देखिए तीन कैंडल में मार्केट कितना पॉइंट दिया है। यहाँ से यहाँ तक अगर बात करेंगे तो 70 टू 80 पॉइंट का मार्केट मोमेंटम जो है ना, ये वन वे मोमेंटम किया है, मतलब इस टाइप से यहाँ से यहाँ पे अब इतना मोमेंटम क्यों आया, क्या रीजन था उतना एग्जैक्टली तो नहीं है, लेकिन मोमेंटम एक कारण से और आया होगा कि मार्केट प्रीवियसली काफ़ी दिनों से डाउनफॉल जा रहा था। और देखिए यहाँ पे ये जो ट्रेंड लाइन है ना, ये प्रीवियसली 2 टू 3 डेज का जो ट्रेंड लाइन है इसको भी ब्रेकआउट किया, साथ में ये जो सपोर्ट लेवल है इस दोनों को ब्रेकआउट किया। तो यहाँ से कहीं ना कहीं एक रिवर्सल का इंडिकेशन दिया है। तो रिवर्सल मार्केट जैसे करता है, कभी-कभी क्या होता है यहाँ पे एंट्री ब्रेकआउट दिया और मार्केट एक बार रिट्रेस करता है फिर ब्रेकआउट देता है, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा, यहाँ पे स्ट्रॉन्गली वॉल्यूम होगा बायर्स का तो मार्केट वन साइडेड जाता ही रह गया। अब जो मार्केट का क्लोजिंग है देखिए यहाँ पे है, ठीक है। कल के अकॉर्डिंग जो लेवल होगा हमारा, यहाँ पे आप इस तरीका से ड्रॉ भी कर सकते हैं एक रेफरेंस लेवल, इसको ब्रेकआउट के बाद भी ऊपर अपसाइड में बाय कर सकते हैं या इसके नीचे में डाउन साइड में सेल कर सकते हैं। अदरवाइज जो लेवल है यहाँ पे डबल फोर सेवन एट के नीचे हम लोग सेल करेंगे, हमारा टारगेट ये दोनों रहेगा। और 4521 के ऊपर मार्केट निकलता है तो बाय करेंगे, 4582 आया यहाँ पे इनिशियली फर्स्ट टारगेट रहेगा। यही आपको कम से कम 2% का टारगेट है, तो इतना ही लेंगे, सफिशियंट रहेगा इंट्राडे के लिए, राइट। गाइस यहाँ पे जो लास्ट stock मैंने आप लोगों के लिए लिया है ये है टीसीएस।
ठीक है। टीसीएस में देखिए आज क्या हुआ है, मार्केट प्रीवियस डे इस लेवल को, जो लेवल यहाँ पे है 3237, ये सपोर्ट लेवल है 3237, एग्जैक्टली मार्केट यहाँ पे देखिए हैमर बनाया है और हैमर पे मार्केट एक्टिवेटेड हुआ और यहाँ से मार्केट थोड़ा सा पाउच दिया कल, लेकिन अपना जो ये ओवरऑल टॉप था ना इसको ब्रेकआउट नहीं दिया था। आज मार्केट इसी रेंज में ओपन हुआ और इसको बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल के साथ ब्रेकआउट दिया, जो हमारा रेजिस्टेंस लेवल होगा 3265, ठीक है। बहुत लोग इतना यहाँ पे नहीं भी एंट्री लिए होंगे, लेकिन जो 3277 ये जो रेंज रेजिस्टेंस था इसको जब मार्केट ब्रेकआउट किया ना तो यहाँ पे बहुत लोग फ्रेशली एंट्री लिए होंगे और उसको ये सारे टारगेट मिल गया होगा। कल के अकॉर्डिंग जो इसमें देखने वाली बात है कि मार्केट यहाँ पे देखिए कहीं ना कहीं आज एक अप ट्रेंड का मोमेंटम करके मार्केट यहाँ पे सस्टेन कर रहा है, ठीक है। कल अगर मार्केट डबल थ्री वन सिक्स इसको मार्केट ब्रेकडाउन करता है तो हम लोग ये दोनों टारगेट इनिशियली लेंगे, और मार्केट अगर 3300 को नीचे क्लोजिंग करता है तो हम लोग सेल साइड में बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी के साथ लेंगे। क्यों? क्योंकि इसका ट्रेंडिंग जो है ना मार्केट का अप ट्रेंड है, तो अप ट्रेंड में हम लोग क्वांटिटी रेगुलर क्वांटिटी ले सकते हैं, लेकिन ट्रेंड के अगेंस्ट में हमेशा हम लोग क्वांटिटी कम रखेंगे, राइट। और हमारा ये दोनों टारगेट इनिशियली रहेगा। अगर मार्केट यहाँ पे 3265 को भी क्लोजिंग कर देता है नीचे रेड कैंडल के साथ, तो हम यहाँ से एक कंफर्मेशन समझेंगे कि मार्केट यहाँ तक इस सपोर्ट लेवल तक आ सकता है। तो क्योंकि मार्केट यहाँ से चलना शुरू करेगा और इसको ब्रेकडाउन करेगा तो यहाँ पे एक इंडिकेशन मिल जाएगा कि मार्केट कहीं ना कहीं सेलिंग प्रेशर मार्केट में ज़्यादा है, और सेलिंग प्रेशर ज़्यादा होने के कारण हम लोग यहाँ पे श्योरिटी के साथ सेल कर सकते हैं, राइट। और मार्केट अपसाइड में ये दोनों टारगेट इनिशियली दे सकता है। तो गाइस यहाँ पे मैं कल भी आप लोग के लिए एक धमाकेदार strategy, strategy लेके आऊंगा। वो strategy जो है ना अल्टीमेट strategy होगा। क्यों? क्योंकि उसमें मैं स्नाइपर एंट्री बताने वाला हूँ। स्नाइपर एंट्री कहने का मतलब कि जब वो एंट्री एक बार हो गया, जैसे कि मान के चलो कि मार्केट का ट्रेंडिंग अप है, ठीक है, अप है, वो एक बार आएगा आपको एंट्री देगा और उसके बाद मार्केट यहाँ पे टिकेगा ही नहीं, एक ही कैंडल में एंट्री देगा और ये भागता ही रह जाएगा। और फिर इसी तरीका से मान के चलो कि मार्केट डाउन साइड में है, वो क्या करेगा, ऊपर कहीं भी आपका जो लेवल है वो एक बार इस तरीका से डाउन साइड में जाता रहेगा, बहुत दूर भी चला जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कि यहाँ पे आएगा। आपने यहाँ पे इंटर करके रखा है, यहाँ पे मार्केट आएगा, एक झटके में एंट्री करेगा और आपको यहाँ से इतना बड़ा टारगेट देगा ना, उसके बाद मतलब एक ही कैंडल एंट्री करने आएगा, मात्र एंट्री कैंडल यहाँ पे रहेगा, उसके बाद मार्केट कभी आएगा ही नहीं, वो आपको टारगेट देता ही चला जाएगा। तो इसको बोलते हैं sniper trend, sniper entry strategy. तो इसको मैं कल हो सकता है मॉर्निंग में पोस्ट करूंगा, आप लोग जरूर देखिएगा। और कम से कम इन वीडियो को आप लोग शेयर कीजिए उन तमाम लोगों के साथ जो लोग स्ट्रगल कर रहे हैं शेयर मार्केट में, और कम से कम उन लोगों तक ये वीडियो पहुंचाइए। मैं अगर इतना करता हूं तो वो लोग पेएबल नहीं होते हैं, उतना उसके पास कैपिटल नहीं होते हैं जो वो किसी को पे कर पाए और वहां से ट्रेनिंग ले पाए। तो गाइस ये फ्री में सारे कंटेंट है, आप लोग शेयर कीजिए और उन लोगों का हेल्प कीजिए, राइट। तो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो गाइज वीडियो पसंद आया तो एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और इसी टाइप के मोर कंटेंट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for your love and support.